गुड मॉर्निंग पिछले जो कक्षाएँ हुई या वीडियो जो आपने देखे हैं, उसमें हमने वर्ण व्यवस्था, आश्रम व्यवस्था के बारे में पढ़ा। आज हम देख रहे हैं पुरुषार्थ क्या है। हम सुनते हुए आए कि पुरुषार्थ चार होते हैं और उनके बारे में बात कर रहे हैं। लेकिन हिंदू सामाजिक व्यवस्था में ये जो पुरुषार्थ हैं, ये क्या हैं और इनका क्या काम है, कब से यह अस्तित्व में है, इनकी चर्चा आज हम इस वीडियो के अंतर्गत करेंगे। तो सबसे पहले देखें पुरुषार्थ का अर्थ क्या है। तो सामान्य रूप में देखें तो पुरुषार्थ मानव के लक्ष्य और उद्देश्यों के साथ में जुड़ा हुआ है। मुख्य रूप से देखा जाए तो दो शब्द, पुरुष प्लस अर्थ से मिलकर के बना है। अर्थात विवेकशील प्राणी तथा अर्थ का मतलब है लक्ष्य। पुरुष जो है उसका अर्थ है विवेकशील प्राणी और अर्थ जो है उसका तात्पर्य है लक्ष्य। इसलिए हम कहें पुरुषार्थ का अर्थ हुआ विवेकशील प्राणी का लक्ष्य। अर्थात एक विवेकशील प्राणी है, उसका लक्ष्य क्या होगा, मानव को क्या प्राप्त करने के लिए प्रयत्न करना चाहिए, वह पुरुषार्थ है। तो मानव को प्राप्त करने का प्रयत्न जो करना चाहिए उसके लिए हमारे जो धर्म ग्रंथ हैं वह कहते हैं ईश्वर से मिलन, परमात्मा से मिलन। और उस परमात्मा से मिलन के लिए वह जिन उपायों को अपनाता है वे उपाय ही पुरुषार्थ हैं। पुरुषार्थ की अवधारणा भौतिक और आध्यात्मिक जगत के बीच में संतुलन स्थापित करती है, क्योंकि बिना आध्यात्मिक उन्नति के परमात्मा से मिलन संभव नहीं है। लेकिन इस जीवन को जीने के लिए कुछ न कुछ भौतिक जो जगत है उसके साथ सामंजस्य स्थापित करना भी आवश्यक है, क्योंकि जीवित रहने के लिए रोटी, कपड़ा और मकान की जो आवश्यकता है वह भौतिक क्रियाएँ किए बिना संभव नहीं है। तो पुरुषार्थ की जो अवधारणा है वह आपकी भौतिक और आध्यात्मिक जगत जो है आपका उसके बीच संतुलन स्थापित कराती है। पुरुषार्थ के माध्यम से ही मनुष्य के जीवन का सर्वांगीण विकास संभव है। पुरुषार्थ का सिद्धांत भारतीय संस्कृति की आत्मा कही जाती है।
प्रायः मनुष्य के लिए वेदों में चार पुरुषार्थों का नाम लिया जाता है। धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष, ये चार पुरुषार्थ हैं। एक चीज़ ध्यान रखिए, जब भी हम बात करते हैं पुरुषार्थ की, आश्रम की, वर्ण व्यवस्था की, तो ये जिस क्रम में आते हैं ना, उन्हीं क्रम में उसको बोलिए, क्योंकि हर चीज़ का अपना एक महत्व है, एक क्रम है, तो उस क्रम को आप हमेशा ध्यान रखिए। तो चार जो है वह पुरुषार्थ है, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष। ये चार हैं, इन चारों के मिलने से हम इन्हें कहते हैं पुरुषार्थ चतुष्टय। महर्षि मनु को इन पुरुषार्थ चतुष्टय का प्रतिपादक माना जाता है। महर्षि वात्स्यायन भी मनु के पुरुषार्थ चतुष्टय के समर्थक हैं, किंतु वे मोक्ष तथा परलोक की अपेक्षा धर्म, अर्थ, काम पर आधारित सांसारिक जीवन को सर्वोपरि मानते हैं। चार्वाक दर्शन केवल दो ही पुरुषार्थ को मान्यता देता है, अर्थ और काम। वह धर्म और मोक्ष को स्वीकार नहीं करते हैं। योग वशिष्ठ के अनुसार सज्जनों और शास्त्र की के उपदेश अनुसार चित्त का विचरण ही पुरुषार्थ कहलाता है। मनुष्य के भीतर जितनी भी अभिलाषाएँ हैं, मनोभावनाएँ हैं, उन्हें इन चार तत्वों को अपनाकर मनुष्य अपना जीवन को पूर्ण सफल बना सकता है। काम और मोक्ष के साधन अर्थ और धर्म माने जाते हैं। अर्थ से काम और धर्म से मोक्ष को साधा जाता है। तो साधन और साध्य कौन से होंगे, उसकी चर्चा भी यहाँ पर की गई है। चार जो पुरुषार्थ हैं उसमें सबसे पहला जो है वह है धर्म, रिलीजन, या हम कहते हैं राइटियसनेस। अर्थात धर्म वह है जिसमें अभ्युदय और निश्रेयस की सिद्धि हो। अभ्युदय यतो अभ्युदयनी श्रेयस सिद्धि सह धर्म। अभ्युदय से लौकिक उन्नति का तथा निश्रेयस से पारलौकिक उन्नति एवं कल्याण का बोध होता है। अर्थात जीवन के ऐहिक और पारलौकिक दोनों पक्षों को धर्म से जोड़ा गया। अर्थात आप इस जीवन में जो कुछ कार्य कर रहे हैं उससे भी आप सही तरीके से करें, वह अच्छा करेंगे तो आपका परलोक जो है, पारलौकिक जो जीवन होगा, वह भी सुधरेगा। तो धर्म के साथ में दोनों ही चीज़ों को जोड़ा हुआ देखा जा सकता है। धर्म से तात्पर्य धारण करने से है। धर्म विलक्षण जीवन पद्धति, दर्शन, स्व की खोज, संयमपूर्ण जीना और मानवता के विकास का साधन है। धर्म का पालन करने से ही मोक्ष का मार्ग खुलता है। धर्म का संबंध किसी ईश्वरीय मत से ना होकर मनुष्य के क्रियाकलापों पर नियंत्रण से है। अर्थात धर्म से तात्पर्य स्वयं के स्वभाव, स्वधर्म और स्वकर्म को जानते हुए कर्तव्यों का पालन कर मोक्ष के मार्ग को खोलना है। मोक्ष का मार्ग जब खुलेगा तो उस एक सर्वोच्च निराकार सत्ता परमेश्वर की प्रार्थना और ध्यान से खुलेगा और ज्ञानी जन इसे ही यम, नियम, आसन, प्राणायाम और प्रत्याहार कहकर संबोधित करते हैं। धर्म के बाद अब दूसरे पुरुषार्थ की चर्चा करें तो वह है अर्थ, या हम उसको कहते हैं वेल्थ। मनुष्याणाम वृत्ति अर्थ, अर्थात जो भी विचार और क्रियाएँ भौतिक जीवन से संबंधित है उन्हें अर्थ की संज्ञा दी गई है। वात्सायन अर्थ को परिभाषित करते हुए विद्या, सोना चांदी, धन धान्य, गृहस्थी का सामान, मित्र का अर्जन एवं जो कुछ भी प्राप्त हुआ है, अर्जित हुआ है, उसका वर्धन सब कुछ अर्थ की श्रेणी के अंतर्गत रखते हैं। अर्थ अर्थात धन के बिना संसार का कोई कार्य चल ही नहीं सकता। जीवन की प्रगति का आधार ही धन है। अर्थोपार्जन मनुष्य का पवित्र कर्तव्य है। अर्थ के बिना धर्म भी संभव नहीं है, न काम संभव है। धर्म से विमुख होकर अर्थोपार्जन करना अनुचित माना गया है। अर्थात आप जो कुछ धन या अर्थ प्राप्त करने के लिए कार्य कर रहे हैं वह सही होना चाहिए। ईमानदारी पूर्वक आप कार्य करिए और उससे आप अर्थ अर्जित करिए।
प्रकृति से, समाज से हमने जितना लिया है, अर्थोपार्जन करते हुए उससे अधिक वापस करने को सदैव प्रयासरत रहना चाहिए। वर्तमान की अगर स्थिति को हम देखें तो क्या है, हम प्रकृति से लेते जा रहे हैं, हम प्रकृति को वापस कुछ दे नहीं रहे हैं। समाज से हम लेना चाहते हैं, लेकिन समाज को जितना ले रहे हैं उससे अधिक देने की बात कही गई है, लेकिन हम जितना ले रहे हैं उतना भी नहीं दे पा रहे। कई जगह तो हम उससे बहुत कम या ना के बराबर दे रहे हैं। तो जो अर्थ हम प्राप्त कर रहे हैं उसको प्रकृति की रक्षा के लिए और समाज की रक्षा के लिए, समाज की उत्तरोत्तर व्यवस्था बनी रहे उसके लिए खर्च करना चाहिए। सुख प्राप्त करने के लिए सभी अर्थ की कामना करते हैं। इसलिए आचार्य कौटिल्य त्रिवर्ग में अर्थात धर्म, अर्थ और काम में अर्थ को प्रधान मानते हुए इसे धर्म और काम का मूल कहते हैं। मनुष्य स्वभावतः कामना प्रधान होता है। यह कहना भी गलत नहीं होगा कि वह कामनामय होता, अर्थात इच्छा, कामना, लालसा। इन सभी कामनाओं की पूर्ति का एकमात्र साधन अर्थ है। आप अपनी इच्छाओं को रखते हैं और इच्छाओं की पूर्ति के लिए धन एकमात्र साधन है। अगर आपके पास धन नहीं है तो आप अपनी इच्छाओं की, आप अपनी आवश्यकताओं की पूर्ति नहीं कर पाते हैं। तो इच्छाओं की या कामनाओं की पूर्ति का जो साधन है वह अर्थ है। धन प्राप्ति के लिए मनुष्य को केवल गृहस्थ आश्रम में ही प्रयत्न करने की अनुमति दी गई है, शेष आश्रम में इसका निषेध कहा गया है। क्योंकि गृहस्थ है, गर्भ के अंतर्गत आप रहते हो, गृहस्थ जीवन कर रहे हो, तो ही आपकी इच्छाएं होंगी कोई, और तभी आपकी आवश्यकताएं होंगी, आप उनको पूर्ण करना चाहोगे, तो आपको गृहस्थ जीवन में धनोपार्जन करने को कहा गया है। बीजी गोखले के अनुसार अर्थ के अंतर्गत वे सभी वस्तुएं आती है जो परिवार बसाने, गृहस्थी चलाने तथा कर्तव्य के निर्वहन में उपयोगी होती है। पंच महायज्ञ की पूर्ति तथा पंच महाऋणों से उऋण होने हेतु अर्थ की आवश्यकता होती है, क्योंकि आप एक गृहस्थ से अपेक्षा की जाती है कि वह अपने गृहस्थ जीवन के अंतर्गत प्रतिदिन छोटा मोटा जो हवन है, यज्ञ है, वह करे और पांच जो ऋण है उन पांच ऋणों से उऋण होने के लिए पांच महायज्ञ जो हैं वह अवश्य करे। अब जब आपको यज्ञ करना है ऋणों से उऋण होने के लिए, तो उसके लिए भी अर्थ की आवश्यकता होती है।
नेक्स्ट है काम, या हम कहते हैं वर्क या डिज़ायर। काम पुरुषार्थ व्यक्ति की मानसिक, शारीरिक तथा भावनात्मक संतुष्टि के साथ में जुड़ा हुआ है। संसार के जितने भी सुख कहे गए हैं अथवा माने गए हैं, वे सभी काम के अंतर्गत आते हैं। जिन सुखों से व्यक्ति का शारीरिक और चारित्रिक चारित्रिक पतन हो, समाज व परिवार को नुकसान हो, वे वर्जित कहे गए हैं। अर्थात वह कोई भी सुख जिससे व्यक्ति का चारित्रिक पतन हो, उसका कैरेक्टर खराब हो या उसका शारीरिक पतन हो जाए, तो वह सुख की श्रेणी के अंतर्गत नहीं माने गए हैं। काम का उदय मन में होता है, इसलिए इसे मनसिज भी कहा गया है। डॉक्टर कपाड़िया के अनुसार काम मानव के सहज स्वभाव एवं भावुक जीवन को व्यक्त करता है तथा उसकी काम भावना और सौंदर्य प्रयता को वृद्धि की संतुष्टि की ओर संकेत करता है। अर्थात कापड़िया का कथन देखें तो दो पक्ष यहाँ पर देखे जा सकते हैं। एक पक्ष मानव की यौन संबंधी जीवन की आवश्यकता जो है उसकी, उसको व्यक्त करता है और दूसरा पक्ष उसके सौंदर्यात्मक या भावुक जीवन जो है उसका, उसकी ओर इंगित करता है। काम ज्ञान के माध्यमों का उल्लेख करते हुए कहा गया कि आत्मा से संयुक्त मन से अधिष्ठित तत्व चक्षु, जिह्वा तथा घ्राण तथा इंद्रियों के साथ अपने अपने विषय, शब्द, स्पर्श, रूप, रस तथा गंध में अनुकूल रूप से प्रवृत्ति काम है। इसके अलावा स्पर्श से प्राप्त अभिमानिक सुख के साथ अनुबद्ध फलव्रत अर्थात प्रीति का कहलाता है। तो ये कुछ चीज़ें बताई गई है कि आप किस तरीके से काम को देख रहे हैं या किन किन चीज़ों के साथ काम जुड़ा हुआ है। संकुचित अर्थ में काम का तात्पर्य यौनिक या वासनाजन्य प्रवृत्ति की संतुष्टि है, अर्थात जिसकी पूर्ति वैवाहिक जीवन के माध्यम से गृहस्थ आश्रम में पूर्ण होती है। यौन संबंधों जो हैं उनकी बातचीत यहाँ पर की गई है क्योंकि शारीरिक आवश्यकता है और वैवाहिक जीवन के बाद उस आवश्यकता की जो पूर्ति है उसको काम वासना वहाँ पर कहा गया है।
सामाजिक मर्यादा के बाहर होने पर यही काम व्यभिचार माना जाता है। समाज और संस्कृति की निरंतरता इसी से संभव है। अगर व्यक्ति में काम की इच्छा नहीं है तो समाज की निरंतरता नहीं बह रहेगी, क्योंकि संतान उत्पत्ति संभव नहीं, और जब संतान उत्पत्ति नहीं होगी तो धीरे-धीरे समाज समाप्त हो जाएगा। संतान उत्पत्ति है तो व्यक्ति अपनी जो संस्कृति है वह भी पीढ़ी दर पीढ़ी हस्तांतरित वहाँ पर करेगा। तो समाज और संस्कृति की निरंतरता के लिए काम आवश्यक है। व्यापक अर्थ में काम के अंतर्गत मानव की सभी प्रवृत्तियाँ, इच्छाएँ और कामनाएँ आ जाती हैं। लास्ट हम देखें तो वह है मोक्ष। मोक्ष पुरुषार्थ को मानव जीवन का अंतिम लक्ष्य माना गया है। न केवल हिंदू धर्म में बल्कि बौद्ध धर्म में निर्वाण और जैन धर्म में कैवल्य के रूप में इसे मान्यता प्रदान की गई है। मोक्ष से तात्पर्य अज्ञान के नाश से है। मीमांसा दर्शन में स्वर्ग की प्राप्ति को ही मोक्ष माना गया है। तप, त्याग, ईश्वरीय साधना, सदकर्म में स्वयं को लगाना मोक्ष के प्राप्त करने का तरीका है। जीवों के प्रति दया भाव रखना, जीवन मरण के बंधन से मुक्त जब व्यक्ति होता है तो हम कहते हैं व्यक्ति को मोक्ष की प्राप्ति हो गई है। अगर हम वर्तमान स्थिति की चर्चा करें तो हम कहते हैं कि वर्तमान में केवल दो तत्व, अर्थ व काम को अपनाकर संपूर्ण मनोरथ को सिद्ध करने का प्रयास किया जा रहा है। अब अर्थ और काम दोनों ही गलत साधनों के द्वारा पूर्ण किए जा रहे हैं। धर्म और मोक्ष के प्रति आस्था कम हो गई है। जहाँ पर प्राचीन काल में धर्म महत्वपूर्ण था, वहाँ पर अब अर्थ को प्रथम स्थान मिलने से मानव ही मानव का शोषण करने लगा है। काम की दृष्टि से उसका आचरण पशुवत दिखाई देने लगा है। आवश्यकता है कि व्यक्ति धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष इन चारों पुरुषार्थों पर उनके सच्चे रूप से आचरण करे, तभी मानव समाज का कल्याण संभव है। यह पूरा वीडियो आपका पुरुषार्थ से संबंधित है। धन्यवाद।